Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel The Divine Light of Tarot, The Divine Light Tarot. Guys, आज का जो वीडियोस का टॉपिक आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि आपके साथ छल कपट करने वालों को क्या karma मिलता है। जो लोग आपके साथ छल कपट करते हैं उनको क्या karma मिलता है, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। साथ साथ अगर आप Personal reading लेना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से मुझे कॉल मैसेज कर सकते हैं। तो आपके साथ छल कपट करने वालों को क्या karma मिलता है, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। तो पहला ही कार्ड जो आ गया है वो जस्टिस का कार्ड आया है, है ना। तो यहाँ पर इस रीडिंग में जो गॉड है, जो डिवाइन एनर्जीज हैं, जो एंजल्स हैं, वो आपको श्योरिटी दे रही हैं कि डेफिनेटली अगर कोई गलत karma करता है, क्योंकि पहला ही कार्ड जस्टिस का आया है, कोई गलत करता है तो डेफिनेटली उसके साथ गलत ही होता है, चाहे वो कोई भी इंसान हो, है ना। तो यहाँ पर जो पहला कार्ड आ रहा है वो आ रहा है वो जस्टिस का कार्ड है ना। तो जो karma हम करते हैं वही karma को हम भोगते हैं, है ना। तो पहला कार्ड जो आ रहा है वो सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो जो लोग आपके साथ छल कपट करते हैं उनको क्या karma मिलता है, पहले ही कार्ड ने श्योरिटी दे दी कि डेफिनेटली जो गलत करता है तो उसको गलत karma तो मिलना ही है। टू ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है एंड फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। सोर्ड्स की एनर्जी आ रही। बहुत चैलेंजेस वो इंसान जो है फेस करता है। जो भी इंसान अगर किसी के साथ गलत करता है, बुरा करता है, छल कपट करता है, पेज ऑफ सोर्ड्स, उस इंसान का हार्ट चक्रा भी मैं कह सकती हूँ ब्लॉक रहता है। एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, किंग ऑफ सोर्ड्स, फिर से किंग ऑफ सोर्ड्स आ गया, और five of cups, tower, bottom of the deck जो आ रहा है वो आ रहा है किंग ऑफ कप्स। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपकी राशि की। आपकी जो राशि है वो तुला हो सकती है, आपकी राशि वृश्चिक हो सकती है, आपकी राशि मेष हो सकती है, आपकी राशि मिथुन, कुंभ और तुला हो सकती है। ये आपकी राशियां हो सकती हैं। आपकी डेट ऑफ बर्थ का जो मंथ है वो आपकी डेट ऑफ बर्थ का जो मंथ है वो नवंबर हो सकता है, जून हो सकता है, फरवरी हो सकता है, अप्रैल हो सकता है, मई हो सकता है, जनवरी हो सकता है। ये आपकी डेट ऑफ बर्थ के मंथ हो सकते हैं। तो जो भी इंसान आपके साथ गलत karma करता है डेफिनेटली उसको गलत भुगतान भोगना पड़ता है, क्योंकि जैसा हम देते हैं वही हमारे पास वापस लौटता है, चाहे अच्छाई हो, चाहे बुराई हो, चाहे किसी के साथ छल कपट हो। ये प्रकृति का नियम है, है ना। जो हम बोते हैं वही हमें काटना है, जो हम बीज बोएंगे वही हमें मिलेगा फल, है ना। तो जब हम जो चीज़ देते हैं ना वो कई गुना हमारे पास लौट के आती है। अगर आप किसी के साथ छल कपट करते हो या कोई आपके साथ छल कपट करता है तो डेफिनेटली उसको भी जो है जीवन में वही चीज़ें मिलती हैं और कई गुना मैनीफोल्ड होकर मिलती हैं, 10 गुना बढ़कर मिलती हैं, 3 गुना 4 गुना होकर मिलती हैं। तो यहाँ पर कहने का मतलब यही है कि अगर आप छल कपट करते हो, जैसे कि किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, किंग ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी बहुत दिमाग से चल रहा है ये इंसान और बोल कुछ रहा है लेकिन इसका इंटेंशन बहुत गलत है, है ना। और इंटेंशन कुछ और है, बोल कुछ और रहा है, बहुत दिमाग से चलने की कोशिश कर रहा है। That means कि छल कपट करने की अगर कोई कोशिश कर रहा है तो डेफिनेटली उसको karma तो भोगना ही है। 5 ऑफ कप्स का कार्ड है, रिग्रेट करने का भी जो है ईश्वर मौका नहीं देता है कि आप रिग्रेट करो, आप पछतावा करो, क्योंकि जो आपने किया है, जो बोया है वो तो काटना ही पड़ेगा। The tower का कार्ड है और समय रहते प्रकृति जो है कहीं ना कहीं यूनिवर्स जो है उसको, उस इंसान को उसका karma वापस जरूर भेजता है या लौटाता है। तो यहाँ पर आपके जीवन में भी ऐसी चीज़ें होंगी, प्राकृतिक रूप से होंगी, जो कि आपको झकझोर के रख देंगी, जो कि आपको हिला के रख देंगी, जो कि आपको तोड़ के रख देंगी। और उस समय आपको माफ़ी मांगने का भी समय नहीं मिलेगा, उस समय आपको कह सकते हैं रिग्रेट करने का भी टाइम नहीं मिलेगा। एस ऑफ पेंटिकल का कार्ड है, है ना। आपके ये कह सकते हैं जो डिवाइन से आपको हेल्प मिलनी चाहिए हर तरह से, एबंडेंस जो आपको आनी चाहिए। एबंडेंस क्या होता है? एबंडेंस का मतलब ये नहीं होता कि आपके पास बहुत पैसा आ रहा है, आपके पास बहुत मनी आ रही है। एबंडेंस मीन्स आपके रिश्ते बहुत अच्छे, आपके कह सकते हैं कि आपके लाइफ में आपको कहीं ना कहीं से हेल्प मिल जाना तुरंत, हर तरह से आपकी ज़रूरतों का पूरा हो जाना, आपकी डिज़ायर फुलफिल हो जाना, जो भी चीज़ आप इच्छा करो वो आपको मिल जाना, तो ये भी एक प्रकार की एबंडेंस है। तो आपके एबंडेंस के रास्ते बंद हो जाते हैं अगर आप दूसरों के साथ छल कपट करते हो। पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, अगर आप दूसरों को बुरा बोलते हो, अगर आप दूसरों पे नज़र रखते हो और आपकी एक्टिविटीज़ को नज़र रख के दूसरी जगह, ऐसी जगह पहुंचा देना, ऐसी जगह पहुंचा देना आपकी एक्टिविटीज़, आपकी जो जीवन में जो चल रहा है जो आपके लिए ठीक नहीं है, ऐसे लोगों को उस इंफॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करना, जिससे ट्रांसफ़र करने से आपका नुकसान हो जाना, तो ये भी एक तरह का जो है छल कपट है, धोखा है, डिसेप्शन है। तो धोखा अगर आप करोगे तो डेफिनेटली आपको भी कहीं ना कहीं से धोखा ज़रूर मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर ईश्वर बोलता है कि जियो और जीने दो, बेवजह किसी को परेशान मत करो, बेवजह किसी को तकलीफ मत दो, बेवजह किसी के लिए गड्ढे मत खोदो। अगर आप किसी के लिए गड्ढे खोदोगे तो एक दिन आपको उसी गड्ढे में आपको ही गिरना है, है ना। तो कई बार जो है जो आपकी चाल होती है, जो आपके पासे हैं वो पलट भी जाते हैं, कई बार आपके पासे फेल हो जाते हैं। मतलब ये कह सकते हैं कि आपने दूसरे के लिए दाव चला, दूसरों को फंसाने के लिए, दूसरों को गिराने के लिए, दूसरों को बर्बाद करने के लिए, पता पड़ा उस दाव में आप ही फंस गए हो, है ना। तो चारों खाने कई बार चित हो जाते हैं और आप जो है फंस जाते हो उस स्थिति में। तो ये क्या है? ये ईश्वर का दंड है। कई बार सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। कई बार लोग नेम, फेम, पॉपुलैरिटी, प्रमोशन, यश, कीर्ति, पैसा पाने के लिए लोगों के ज़िंदगी के साथ खेलते हैं, लोगों की लाइफ के साथ खेलते हैं, लोगों के एक ये भी कह सकते हैं कि लोगों के पेट पर लात मारते हैं। पेट पे लात मारना मीन्स किसी की रोजगार छीन लेना, किसी की रोजगार रोजी रोटी पर क्या कहते हैं हाथ चला देना। मतलब ये कहने का मतलब ये कि किसी की रोजी रोटी छीन लेना, है ना। तो ये भी एक तरह का गलत काम है। तो इसकी भी सज़ा आपको कहीं ना कहीं मिलेगी। आप इस एनर्जी में रहोगे, आप स्टक रहोगे, आपको अंदर से घुटन महसूस होएगी, आपको अंदर से ऐसा फील होगा कि क्या हो गया मेरे साथ, है ना। साथ साथ आप जो हो, आपको हो सकता है वो शहर, वो जगह, वो जॉब, वो करियर छोड़कर आपको जाना पड़े। ऐसा भी कई बार लोगों को हो जाता है। कई बार लोग घर पर बैठ जाते हैं लोग, क्योंकि आज के समय में जो है पॉलिटिक्स हर जगह इतनी है कि हर इंसान एक दूसरे की टांग खींचने में लगा है। हर इंसान ये सोच रहा है कि मैं आगे बढ़ जाऊं, इसको पीछे धकेल दूं। तो इस चक्कर में लोग कभी-कभी लोगों को जॉब छोड़ना पड़ता है। कभी कभी लोगों बीमार हो जाते हैं, कभी कभी लोग इतना स्ट्रेस ले लेते हैं कि काम छोड़कर बैठ जाते हैं, भले उनको कितनी भी ज़रूरत हो पैसे की, कितनी भी, लेकिन उनको मजबूरन कई बार जो है जॉब नौकरी छोड़नी पड़ती है। तो इस कारण से क्या होता है, ये भी एक karma है कि आपने सामने वाले को इतना प्रताड़ित किया, इतना परेशान किया कि उस बेचारे ने अपना जॉब ही छोड़ दिया। हालांकि उस समय उसको बहुत ज़रूरत थी पैसे की, जॉब की, लेकिन मजबूरन उस इंसान को छोड़ना पड़ा। तो ये भी एक प्रकार का karma है। तो आप किसी के पेट पर लात मारोगे तो आपकी भी कोई पेट पर लात मारेगा। पेट पर लात मारना मीन्स आपकी रोजी रोजगार छीन लेना, आपकी नौकरी छिन जाना, अच्छी खासी नौकरी आप करें, आपकी नौकरी जो है वो दूसरे को दे देना। तो इस तरह से ये जो karma आप करोगे तो डेफिनेटली आपको वही मिलेगा। कई बार लोग इतना बीमार हो जाते हैं, ऐसी ऐसी बीमारियां हो जाती हैं उनके कर्मों के कारण कि उनका कोई इलाज नहीं है, उनको इलाज नहीं मिलता, या ये कह सकते हैं कि दवाइयाँ उनको सूट नहीं करती। वो कितना भी इलाज करा ले वो दवाई जो है उनको असर नहीं करती। तो ये भी क्या है, एक karma है। क्योंकि अगर आप ब्लेसिंग्स लोगे किसी की, अगर आप दुआएं लोगे तो ब्लेसिंग्स कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में आपको प्रभावित करती हैं। हम कभी कभी आपने देखा होता है कि बड़ी बड़ी बीमारियाँ छोटी छोटी चीज़ों से ठीक हो जाती, कई बार मिरेकल्स होते हैं लोगों की लाइफ में। तो वो क्या होती हैं, ब्लेसिंग्स। आपने दूसरों के साथ अच्छा किया तो भगवान कहीं ना कहीं से आपको किसी ना किसी रूप में ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। किसी ना किसी रूप में आपको कभी कभी अचानक से आपको देखा होगा कि किसी किसी को अचानक से पड़े हुए पैसे मिल जाते हैं, धन मिल जाता है। तो क्या होता है, वो कहीं ना कहीं से डिवाइन आपकी हेल्प कर रही है, है ना। तो इसी तरह से डिवाइन एनर्जीज आपकी हेल्प करती हैं, आपको आगे बढ़ने में मदद करती हैं। कई लोग आप के रास्ते में ऐसे आपको मिल जाते हैं जो आपको आगे बढ़ाने में मदद कर देते हैं, जिनसे कभी आपने सोचा नहीं होगा कि वो आपकी इतनी हेल्प करेंगे। तो ये सारी चीज़ें क्या है, एक ब्लेसिंग्स है। क्योंकि karma जो है किसी ना किसी रूप में वापस ज़रूर लौटता है। तो अच्छे कर्म करो। ये बात अलग है कि अनजाने में कोई आपसे गलती हो गई, भूल से कोई गलती हो गई, वो एक बात अलग है। और अगर आपको लगता है कि ये सचमुच में गलत है या आपके साथ गलती हो गई तो आप माफ़ी भी मांग सकते हो, है ना। माफ़ी मांगने से क्या होता है, सामने वाला आपको माफ़ करता है, ईश्वर भी आपको माफ़ करता है। लेकिन अगर आप जानबूझ के कोई गलती कर रहे हो, किसी के साथ छल कपट कर रहे हो, धोखा कर रहे हो, तो क्या होता है, उसके दिल से एक आह निकलती है उस इंसान के, नेगेटिव एनर्जी। आह मीन्स नेगेटिव एनर्जी। जब आप दुखी होते हो, जब आपका कसूर नहीं होता, जब कोई बेवजह आपको रुलाता है, दुखी करता है, तो आपके दिल से, भले ही आप उसको बोल नहीं रहे हो मुंह से, लेकिन आपका मन दुखी हो रहा है, तो कहीं ना कहीं से दिल से आपके आह निकलती है जो कि उसको लग जाती है। तो उसी को हम बोलते हैं नेगेटिव एनर्जी। तो इसीलिए karma जो है और शनि, ये जो वर्ष है 2024 शनि का वर्ष है। शनि कर्मों के देवता हैं, शनि कर्मों का हिसाब करते हैं। तो शनि को अगर आपको खुश रखना है तो कर्मों को तो आपको अच्छा रखना ही पड़ेगा। और जो लोग शनि से डरते हैं, डरने की कोई आवश्यकता नहीं। अगर आप अच्छे कर्म करते हो ना, अपने से नीचे स्तर के लोगों की हेल्प करते हो, उनके ऊपर दया करते हो, उनको कुछ ना कुछ देते रहते हो, उनकी समस्या को समझते हो, उनको कहीं ना कहीं सपोर्ट करते हो, हेल्प करते हो, तो आपका जो शनि है वो मजबूत हो जाता है। और राहु, शनि और राहु से ही पीड़ित है दुनिया। शनि और राहु से अच्छे अच्छे लोग घबराते हैं। तो राहु के क्या है, आपके घर के बाथरूम, आपकी नालियाँ, जो गंदगी गंदे जैसे कि नालियाँ हैं, जो बाथरूम है, इसलिए जो गंदगी होती है वो क्या है, राहु है। तो राहु को अगर आपको ठीक रखना है तो आप अपने बाथरूम साफ कीजिए, बिल्कुल साफ सफाई रखिए, बाथरूम में बिल्कुल, बाथरूम को बिल्कुल नीट एंड क्लीन रखिए, है ना। तो राहु का कोई असर नहीं होगा आपके जीवन में, राहु आपका स्ट्रांग हो जाएगा। राहु कोई आपको मेलेफिक इफेक्ट आपकी लाइफ में नहीं आने देगा, है ना। और क्या कहते हैं, जो लेबर क्लास लोग होते हैं, जो स्वीपर क्लास के लोग होते हैं, उनको आप जो है कुछ ना कुछ डोनेट करते रहिए। जैसे कि कंबल डोनेट कर दिया ब्लैक कलर का, नीले कलर का, या ऊनी कपड़े दे दिए, या ये कह सकते हैं कैंपा कोला, ये जो ब्लैक कलर की आती है ना, ब्राउन कलर की जो कोक आती है, वो आप डोनेट हर सैटरडे सैटरडे स्वीपर को कर दो। ब्लैक कलर के जो जामुन आते हैं वो आप उनका दान कर दो, है ना। तो इस तरह की चीज़ों का अगर आप दान करते हो तो राहु जो है आपको परेशान नहीं करता, शनि आपको परेशान नहीं करता। तो शनि को स्ट्रांग रखिए। अपने जो मेड आपके घर में आती हैं, जो नौकर नौकरानी आपके अंडर में काम करते हैं, उनके ऊपर कभी आप डांटिए मत, उनको कभी गलत बात मत कीजिए, उनसे बहुत प्रेम से डील कीजिए, कभी उनकी इंसल्ट मत कीजिए, उनको हमेशा सपोर्ट कीजिए। तो शनि आपका स्ट्रांग हो जाएगा। बहुत सारी चीज़ों से ग्रह स्ट्रांग होते हैं। अगर आप कोई उपाय नहीं कर सकते हो, अगर आप कोई रत्न नहीं पहन सकते हो, तो आप क्या कर सकते हो, आप गुरुओं का सम्मान करो, आप कुछ ना कुछ सीखते रहो, आपका जुपिटर स्ट्रांग रहेगा। आप अपने पिता की का सम्मान कीजिए, उनकी इज्जत कीजिए, है ना, तो आपका सूर्य स्ट्रांग होगा। माता का सम्मान कीजिए, माता की सेवा कीजिए, तो आपका मून स्ट्रांग होगा। मून स्ट्रांग होगा तो आपके कैश फ्लो की कभी आपको कमी नहीं रहेगी, जीवन में पैसे की कभी कमी नहीं रहेगी। और ऐसा भी कहा जाता है, माता पिता की हमेशा सेवा करना और माँ के पैरों के नीचे जन्नत। जो इंसान अपने माँ की सेवा करता है ना, उसको जीवन में जन्नत मिलती है।
इस जीवन में भी और जीवन के बाद भी, क्योंकि माँ के पैरों के नीचे जन्नत होती है, है ना। तो माँ का कभी दिल ना दुखाएं, हमेशा अपने बूढ़े माँ बाप का ध्यान रखें, है ना। अगर आपकी वाइफ नहीं रख रही तो आप रखिए ध्यान, आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप अपने माँ बाप का ध्यान रखें, आप अपने माँ बाप की सेवा करें, उन्हें वृद्धाश्रम में मत छोड़ कर आइए, क्योंकि आप छोड़ कर आएंगे तो आपको आपके भी बच्चे आपको छोड़ कर आएंगे। तो एक जो कह सकते हैं ना कि ओल्ड एज जो होती है ना, उस समय इंसान उस पड़ाव में आके बहुत लोनली फील करता है। और जब आपकी संतान, आपके बच्चे आपको नहीं समझते तो उस समय बहुत दुख होता है इंसान को। उस समय इंसान को लगता है कि देखो हमने इनके लिए इतना त्याग करा, इतना संघर्ष करा, स्ट्रगल करा, और ये बच्चे आज हमको, हमारा जब समय आया हमारी सेवा करने का, हमारी मतलब बुढ़ापे में ये जो बच्चे हैं हमारी सपोर्ट नहीं कर रहे, हमको सहायता नहीं करते, तो इस तरह से दुख होता है। अपने माँ बाप का सम्मान कीजिए, अपने पेरेंट्स का सम्मान कीजिए और हमेशा उनको सपोर्ट कीजिए, उनकी सेवा कीजिए जितनी आपसे बन सके, है ना। ये थी रीडिंग। I hope ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिए। Thank you so much for watching this video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।